Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं भारत पे के 12 परसेंट क्लब के Advantage DisAdvantage के बारे में, क्या ये safe है या नहीं है, जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो गाइस इसके पहले भी मैंने bharatpe 12 percent club app के ऊपर पूरा रिव्यू बताया था और आप लोगों को बताया था कि जो पी टू पी लैंडिंग होती है वो यहाँ पे काम किस तरीके से करती है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाकर उस वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि आपके माइंड के अंदर ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए कि जो पी टू पी लैंडिंग है वो डिजिटली काम कैसे करती है। तो देखिए, अगर मैं पी टू पी लैंडिंग की एक वैसे समरी की बात करूं तो सिंपल आपके आसपास में जो लोग ब्याज के ऊपर पैसे देते हैं वो पहले एक ऑफलाइन मेथड होता था, उसी का जो ऑनलाइन कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे पी टू पी लैंडिंग कहलाता है। अब गाइस यही जो कॉन्सेप्ट है यही भारत पे जो 12 परसेंट जो क्लब ऐप है उसी के साथ में खेलता है। तो गाइस यहाँ पे भारत पे क्लब ऐप जो है वो खुद यहाँ पे ये चीजें नहीं करता है क्योंकि इसके लिए आरबीआई से यहाँ पे लाइसेंस चाहिए होता है। तो गाइस इन लोगों ने पार्टनरशिप कर रखी है लेन देन क्लब और लिक्विड लोन्स, ये दो कंपनियां हैं और ये दोनों ही अ, इंडिया की one of the leading P to P lending यहाँ पे प्लेटफॉर्म है। तो गाइस सबसे पहले हम लोग इसके Advantage की बात कर लेते हैं, उसके बाद में इसकी जो बुराई है वो भी हम लोग जानेंगे। तो गाइस सबसे पहले बात करूं, जैसे मैंने आपको बताया इसके दो पार्टनर है लेन देन क्लब और लिक्विड लोन्स। तो मैंने आपको ये बताया कि ये दोनों ही आरबीआई रेगुलेटेड है, क्योंकि अगर पी टू पी का अगर आपको बिजनेस करना है इंडिया के अंदर तो आपको आरबीआई से लाइसेंस तो लेना ही पड़ेगा। सेकंड थिंग ये गाइस, रिसेंटली जो है लिक्विड जो लोन्स है उसने क्रेड के साथ में भी यहाँ पे पार्टनरशिप की है। क्रेड आप लोगों को पता होगा कि जो क्रेडिट कार्ड का हम लोग पेमेंट वगैरह के लिए एप्लीकेशन यूज में लेते हैं, काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुकी है क्रेड एप्लीकेशन। तो उसने भी क्या कर रखा है, भारत पे की तरह ही अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर क्रेड मिंट के नाम से यहाँ पे इसी तरह का एक प्रोग्राम चला रखा है। तो गाइस आप लोग कह सकते हैं कि जो ट्रस्ट फैक्टर के मामले में ये जो दोनों हैं लेन देन क्लब और लिक्विड लोन्स, ये दोनों ही काफी यहाँ पे अच्छी कंपनियां हैं। सेकंड गाइस आपको Advantage ये मिलता है कि अगर कोई ये कोई ये बोलता है कि भाई मैं फिर भारत पे के साथ में क्यों जाऊं, मैं क्यों ना डायरेक्टली लेन देन क्लब या फिर लिक्विड लोन्स के साथ में जाऊं, मतलब उनके प्लेटफॉर्म के जा, जाकर उनकी ऐप डाउनलोड करके सीधा ही मैं साइन अप कर लूं। तो देखिए गाइस यहाँ पे आपको भारत पे पे क्या Advantage मिल रहा है। यहाँ पे आपकी जो रजिस्ट्रेशन फीस होती है, जैसे आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के सामने, मेरे पास में पर्सनली यहाँ पे लेन देन क्लब का अकाउंट है। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, आपकी पाँच सौ रुपए की फिक्स जो है रजिस्ट्रेशन फीस लगती है अकाउंट ओपनिंग करते टाइम पे। तो ये जो फीस होती है वो यहाँ पे आपकी भारत पे वाली जो ऐप है 12 परसेंट क्लब ऐप है उसके ऊपर यहाँ पे सेव हो जाती है। प्लस सेकंड थिंग गाइस, आपकी जो फी होती है फंड ट्रांसफर के ऊपर, मतलब मान लीजिए आपको बैलेंस जो है यहाँ पे अपने Wallet के अंदर एड ऑन करना है इन्वेस्ट करने के लिए या फिर विड्रॉल करना है, तो उसके ऊपर भी जो फीस लगती है, जो भी कोई भी चार्जेस लगते हैं वो भी यहाँ पे सारे के सारे नील हो जाते हैं अगर आप भारत पे की 12 परसेंट क्लब जो है ऐप यूज में लेते हैं। तीसरा गाइस आपको Advantage ये मिलता है, इसका जो यूआई यूएक्स है वो एकदम सिंपल है, मतलब सिंपली आपको अपने जो Wallet है उसके अंदर बैलेंस यहाँ पे ऐड करना है और सिंपली इन्वेस्ट या फिर लैंड करना है। वहीं पे गाइस अगर मैं P to P lending platform की बात करूं, वहां पे क्या होता है, आपको बैलेंस ऐड करने के बाद में आपको जो बोरोवर्स होते हैं वो यहाँ पे चूज करने पड़ते हैं। मैं देखिए आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के सामने, जैसे यहाँ पे मैंने इन्वेस्ट बटन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए एक प्रोफाइल आ रही है मेरे पास में। तो ऐसी कई बार यहाँ पे हर सेकंड के अंदर ये प्रोफाइल चेंज होती रहती है। तो यहाँ पे आपको इंडिविजुअल बंदे को सेलेक्ट करना पड़ता है, उसकी समरी देखनी पड़ती है कि उसको लोन किस लिए चाहिए, कहाँ का बंदा है, उसकी प्रोफाइल क्या है, सिबिल स्कोर क्या है। मतलब खुद आपको जज करना पड़ता है कि मैं इसको लोन दूं या ना दूं। वहीं पे गाइस भारत Club app के ऊपर क्या है, आपको सिंपली Wallet के अंदर बैलेंस डालना है और जो भी उनकी बेस्ट प्रोफाइल होगी लिक्विड लोन्स की या फिर लेन देन क्लब की जो भी बेस्ट प्रोफाइल होगी वो अपने आप ही ऑटो इन्वेस्ट हो जाएगी, मतलब आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। गाइस फोर्थ Advantage आपको P to P lending platform या फिर भारत Club app के ऊपर ये मिलता है कि आपका जो पी टू पी जो दोनों पार्टनर है, तो वो देखिए फर्स्ट थिंग तो ये कि केवल गुड प्रोफाइल्स जो होगी उसी के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, प्लस वो जो रिस्क होता है बेसिकली डिफॉल्ट होने का, उसका जो रिस्क होता है वो मिनिमाइज करने की कोशिश करते हैं वेरिफिकेशन के थ्रू और प्लस अंडरराइटिंग प्रोसेस के थ्रू। प्लस साथ में गाइस आपका जो लोन अमाउंट होगा, मान लीजिए आप हज़ार रुपये अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हज़ार रुपये क्या होगा, एक ही बंदे को लोन नहीं दिया जाएगा सामने, हज़ार रुपये दस बंदे को दिए जाएंगे। इसका मतलब क्या होगा, अगर कोई डिफॉल्ट मारता भी, एक बंदा अगर दस बंदे में से डिफॉल्ट मारता भी है तो आपके सौ रुपये डूबने के चांसेस होंगे, ना कि हज़ार रुपये। तो गाइस अब बात करते हैं इसकी बुराइयों की कि क्या इसके DisAdvantage है bharatpe 12% club app के। तो देखिए पहली चीज तो ये कि risk of the default case. अगर लेट सपोज किसी भी केस के अंदर डिफॉल्ट हो जाता है, मान लीजिए अगर आपने हजार रुपए लगा रखे, दस लोगों को वो बेसिकली लोन मिला हुआ है, मान लीजिए उसमें दो बंदे जो है वो यहाँ पे डिफॉल्ट कर देते हैं, तो गाइस उस केस के अंदर इनके जो पार्टनर हैं लेंडन क्लब और बेसिकली लिक्विड लोन्स, दोनों ही यहाँ पे केवल सॉफ्ट रिकवरी करते हैं और उस फॉलोअप करते हैं बोरोवर के साथ में। तो गाइस यहाँ पे आपके जो पैसा होता है आपने जो लगाया हुआ है, मतलब उसकी कोई भी गारंटी नहीं है अगर डिफॉल्ट होता है तो, लेकिन बस आपका जो रिस्क होता है वो यहाँ पे थोड़ा सा मिनिमाइज हो जाता है। और गाइस ये जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ, उन्होंने साफ साफ यहाँ पे 12% Club app का जो पेज है उसके ऊपर लिखी हुई है। लोग ये बेसिकली पढ़ते नहीं और डायरेक्टली सीधा इन्वेस्ट कर देते हैं। तो गाइस मैं आप लोगों को जो चीजें बता रहा हूँ आपको प्रॉपर ये सारी चीजें 12% Club की टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर सारी चीजें आपको मिल जाने वाली है। गाइस सेकंड DisAdvantage ये कि मान लीजिए आपने हजार रुपए इन्वेस्ट किया, अब गाइस मान लीजिए दो दिन बाद में या मान लीजिए दो महीने बाद में आपको पैसों की नीड पड़ गई, अब गाइस अगर आप उसको विड्रॉल करना चाहते हैं बिफोर the maturity, ठीक है, तो गाइस होता क्या है, मान लीजिए आपने हजार रुपए दिए तो वो तो भाई सौ सौ रुपए बन के जितने भी दस बोरोवर थे उन सभी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो चुके, मतलब जो लोन है वो डिसबर्स हो चुका है। तो गाइस अगर आप बिफोर the maturity उसको विड्रॉल करना चाहते हैं तो इन्होंने यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि उसकी कोई भी गारंटी नहीं है। जी हाँ, कोई भी गारंटी नहीं है, मतलब ठीक है आपका पैसा आपको मिल जाएगा, जैसे आप विड्रॉल की रिक्वेस्ट डालेंगे कभी भी तो डेफिनेटली वो आपको यहाँ पे विड्रॉल मार के देंगे। लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट हो सकती है, मान लीजिए जितने भी इन्वेस्टर है वो सभी एक साथ यहाँ पे विड्रॉल मारना चाहते हैं, तो गाइस उस केस के अंदर आपको छह महीने का यहाँ पे टाइम लग सकता है, मतलब छह महीने तक आपका जो पैसा है आपको मिलने में यहाँ पे देरी हो सकती है। और गाइस ये चीज भी जो मैं आपको बता रहा हूँ, इन्होंने यहाँ पे साफ साफ लिखी हुई है टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर, और इसकी लिंक भी मैं यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप लोग भी यहाँ पे जनरल तरी-, जेन्युइन तरीके से सारी चीजें टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं। गाइस तीसरी चीज, कई लोग ये समझते हैं कि बस यहाँ पे आरबीआई रेगुलेट लिखा हुआ है, इसका मतलब पूरी तरह से सिक्योर है, बस अपना पैसा डाल दो। जबकि गाइस ऐसा नहीं है। इवन जब आप पी टू पी लैंडिंग जो मतलब वेबसाइट्स होती है, जो ओरिजिनल वेबसाइट होती है, मतलब जो भी प्लेटफॉर्म्स है उनके ऊपर भी आप जाएंगे, नीचे आप देखेंगे हमेशा एक डिस्क्लेमर लिखा हुआ होता है कि आरबीआई का मतलब ये नहीं है कि रेगुलेट करने का मतलब ये नहीं है कि ये कोई गारंटी प्रोवाइड नहीं करेगा, कोई भी एश्योरेंस प्रोवाइड नहीं करता है कि आप जो लोन दे रहे हैं उसका रीपेमेंट आपको हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे ट्रस्ट फैक्टर के अंदर आपको ऐसा नहीं है कि बस आरबीआई रेगुलेटर तो बस आंख बंद करके पैसा जो है इन्वेस्ट कर देना है। तो गाइस ये मैंने आपको मोटे-मोटे तीन DisAdvantage और चार Advantage आपको बता दिए। तो गाइस इस ऐप के अंदर इन्वेस्ट करने से पहले आपको पी टू पी लैंडिंग का कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, और इसके ऊपर अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो पी टू पी लैंडिंग से रिलेटेड मैं कुछ वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां पे जाकर आप डिटेल में देख सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स हो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.